अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, I hope आप सब ठीक होंगे। वेरिएशन पढ़ रहे थे, उसको फर्दर कंटिन्यू करते हैं। एक्सरसाइज नंबर 3.6 करनी है आज हमने। उससे पहले हम एक्सरसाइज नंबर थ्री पॉइंट सिक्स में के मेथड पढ़ेंगे, ठीक है। और सबसे पहले हम पढ़ लेते हैं कि के मेथड क्यों पढ़ते हैं हम। स्टूडेंट्स, के मेथड पढ़ने से पहले हम देख लेते हैं कि के मेथड क्यों यूज़ होता है। कि आपके पास देखिए, पहले क्वेश्चन था 3.4 में, आपने डिविडेंडो कोपोनेंडो से भी सेम इसी तरह के क्वेश्चन किए थे, ठीक है। आपको थ्री के थ्री ए ये गिवन होती थी साइड, ये वाला एक्सप्रेशन गिवन होता था और आपने A ratio B is equal to C ratio D proof करवाना होता था, ठीक है। सेम उसी तरह है, लेकिन अब ऑपोजिट हो गया है कि A ratio B is equal to C ratio D given है और आपने ये वाला एक्सप्रेशन प्रूव करवाना है। तो इसमें डिविडेंडो कोपोनेंडो आप अप्लाई करके भी देख लें, आप क्या कर सकते हैं, डिविडेंडो कोपोनेंडो आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं। ये क्वेश्चन तो सॉल्व नहीं हो सकता, बहुत लंबा, अगर हो भी जाए इसमें आप कर भी लो, लेकिन एक क्वेश्चन में हो जाएगा, बाकी क्वेश्चन डिफरेंट है, उनमें ये मेथड अप्लाई नहीं हो सकता। तो इसके लिए सिंपल मेथड एक और इंट्रोड्यूस करवाया गया जो कि उसका ऑपोजिट है कि जब आपको A over B is equal to C over D given हो तो आप एक्सप्रेशन को कैसे इक्वल प्रूव करवा सकते हैं। उस मेथड को हम कहते हैं के मेथड। बेसिकली ये कोई टफ नहीं है, ईजी सा है। इसमें आपने सपोजिशन करनी होती है कि A over B is equal to C over D को के के इक्वल लेट कर लेते हो। इसी तरह ए ओवर बी भी के के इक्वल हो जाता है, सी ओवर डी भी के इक्वल, ए की वैल्यू आ जाती है, बी डिवाइड हो रहा है, मल्टीप्लाई कर लेते हैं बी के, सी की वैल्यू आ जाती है डी के। तो आपके पास एक एक्सप्रेशन बन जाता है, इसको आप पुट करवाते जाते हो और अपना क्वेश्चन आपकी लेफ्ट हैंड साइड को, यानी कि ये वाली साइड को ये वाली साइड के इक्वल प्रूव कर देते हो। जैसे कि ये एग्जाम्पल में ही देख लो, ये सपोजिशन की थी उसने, अब ये वाला एक्सप्रेशन उसने प्रूव करवाना था। उसने क्या किया, सबसे पहले लेफ्ट हैंड साइड ले ली, उसमें ए की जगह ए की वैल्यू पुट करवा दी, ऊपर भी और नीचे भी, देखें ऊपर भी और नीचे भी ए की जगह ए की वैल्यू पुट करवा दी। फिर उसके बाद जब ऊपर भी और नीचे भी वैल्यूज़ पुट करवा दी तो आपके पास देखिए बी ऊपर भी कॉमन आ गया, बी नीचे भी कॉमन आ गया, आपके पास थ्री के प्लस टू ऊपर बच गया और थ्री के माइनस टू बच गया। सेम इसी तरह आप इसकी राइट हैंड साइड करेंगे, राइट हैंड साइड में आपके पास three C plus two D है over three C minus two D है। सी की जगह ऊपर भी इसकी वैल्यू पुट करवाएंगे, नीचे भी करवाएंगे, तो आपके पास जी ऊपर भी कॉमन बन जाएगा, नीचे भी कॉमन बन जाएगा, डी टी से कट जाएगा, आपके पास three K plus two over three K minus two. देखिए लेफ्ट हैंड साइड का आंसर और राइट हैंड साइड का आंसर सेम आ जाएगा। आपने यही प्रूफ करवाना था, ठीक है। इसी तरह आप हम इसके क्वेश्चन करते हैं। एक्सरसाइज नंबर 3.6 करनी है हमने स्मार्ट सिलेबस के अकॉर्डिंग। सबसे पहले मार्क कर ले क्वेश्चन नंबर वन टू वन का। क्वेश्चन नंबर वन है, इसका टू पार्ट करेंगे, थ्री पार्ट करेंगे और क्वेश्चन सिक्स पार्ट करेंगे। इसके बाद question number two, question number two का सेकंड पार्ट करेंगे स्टूडेंट्स, ठीक है। सबसे पहले हम क्वेश्चन नंबर वन का सेकंड पार्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो इसको देखते हैं।
सिक्स के अगर कहते हैं A ratio B C ratio D के इक्वल है तो ये वाला एक्सप्रेशन ये वाले एक्सप्रेशन के इक्वल है। ऐसे बाय डेफिनेशन हमने पीछे के मेथड लगाया था तो हमने ये दोनों टर्म्स को किसके इक्वल लेट कर लिया था कि ये A over B C over D दोनों किसके इक्वल है, के के इक्वल है। अगर दोनों के के इक्वल है तो ए ओवर बी भी के के इक्वल है, सी ओवर डी भी के के इक्वल है। ए की वैल्यू आ जाती है बी के, सी की वैल्यू आ जाती है डी के। लेफ्ट हैंड साइड ले लेते हैं, ठीक है, ये वाली लेफ्ट हैंड साइड ले लेते हैं, उसमें ए की जगह ए की वैल्यू पुट कर लेते हैं, बी की तो वैल्यू है नहीं तो बी ऐसे ही आ जाएगा। ए की जगह ए की वैल्यू बी के, बी के ऊपर भी और नीचे भी बी के प्रूफ पुट कर लेते हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए आपके पास बी और बी दोनों में आ रहा है, बी को कॉमन ले लें, ऊपर भी कॉमन बी आ जाएगा, नीचे भी बी कॉमन आ जाएगा, ठीक है। बी बी से कैंसिल हो जाएगा, ऊपर बच गया सिक्स के माइनस फाइव और नीचे बच गया six K plus five. Six K minus five और सिक्स के प्लस फाइव को आप नीचे लिख लेते हैं, यही आपकी लेफ्ट हैंड साइड का आंसर है। अब राइट हैंड साइड ले लेते हैं जो कि six C minus five D over six C plus five D है। सी की जगह उसकी वैल्यू जो कि डी के है वो पुट कर लेते हैं, ऊपर भी और नीचे भी, और डी की वैल्यू नहीं है तो डी ऐसे ही लिख लेते हैं। अब दोनों टर्म्स में देखिए डी कॉमन आ रहा है तो डी को कॉमन लिख लेंगे, ऊपर भी और नीचे भी। डी डी से कैंसिल हो गया, सिक्स के माइनस फाइव ऊपर और सिक्स के प्लस फाइव नीचे। तो आपके पास देखिए लेफ्ट हैंड साइड का आंसर और राइट हैंड साइड सेम आ गई है। यही आपने प्रूफ करवाना था कि लेफ्ट हैंड साइड बराबर है राइट हैंड साइड के। इसी तरह आप इसके क्वेश्चन नंबर थ्री और सिक्स जो बुक बुक पे दिया गया है वो कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री और सिक्स, क्वेश्चन नंबर थ्री और सिक्स इसका थ्री वाला, ये वाला थ्री क्वेश्चन और क्वेश्चन नंबर सिक्स सेम इसी तरह है। ए की जगह ए की वैल्यू, सी की जगह सी की वैल्यू पुट करेंगे तो आपकी लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड बराबर आएगी। ये दोनों क्वेश्चन आप खुद करेंगे स्टूडेंट्स। इसके बाद इसका सेकंड पार्ट का भी क्वेश्चन देखेंगे स्टूडेंट। सेकंड पार्ट में इसका क्वेश्चन नंबर टू का सेकंड पार्ट करेंगे, सेम उसी तरह ए और बी, सी और डी, लेकिन इस पर एक और टर्म ऐड हो गई है ई ओवर एफ। तो आपके पास तीन सपोजिशन बनेगी और तीन वैल्यूज पुट होगी इस क्वेश्चन के अंदर, ठीक है। तो हम इसको कर लेते हैं। सबसे पहले देखिए आपने सपोजिशन बना दी है सेम उसी तरह जिस तरह पिछले क्वेश्चन A over B C over D E over F K के इक्वल है। फर्स्ट वाली टर्म भी के के इक्वल है, सेकंड भी के के इक्वल है, थर्ड भी के के इक्वल है। अगर फर्स्ट के के इक्वल है तो बी के, ए की वैल्यू बी के आ गई, सी की डी के, ई की एफ के। अब लेफ्ट हैंड साइड ले लें आप, ए की ए की जगह ए की वैल्यू पुट करवा दें, सी की जगह सी की, प्लस सी की जगह सी की, ई की जगह ई की, प्लस ई की जगह ई की और ए की जगह ए की वैल्यूज़ को पुट करवा दे, ठीक है। आपके पास एक्सप्रेशन इस फॉर्म में बन जाएगा B D K square D F K square F B K square. अब तीनों में देखिए के स्क्वायर आ रहा है तो आप के स्क्वायर को कॉमन ले लें, पीछे आपके पास B D plus D F plus F B रह जाएगा, नीचे भी आपके पास B D plus D F plus F B है, तो आप दोनों टर्म्स को आपस में कैंसिल आउट कर लोगे। आपके साथ पास क्या बचेगा के स्क्वायर, ठीक है। लेफ्ट हैंड साइड का आंसर आ गया के स्क्वायर। अब राइट हैंड साइड करेंगे, राइट हैंड साइड में आपके पास A C F, A C E ऊपर और बी डी एफ नीचे है। ए सी ई की जगह तीनों की जगह उसकी वैल्यू पुट करेंगे, बी डी एफ तो ऐसे ही आ जाएगा, के वन टू थ्री के मिलके के की पावर थ्री बन जाएगी, B D F B D F से कट जाएगा, अंदर बच जाएगा के की पावर थ्री और बाहर है टू ओवर थ्री।
अंदर बचेगा के की पावर थ्री और बाहर है two over three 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 से कैंसिल हो गया। अगर इसको मल्टीप्लाई करवाएंगे ऊपर वाले टर्म नीचे वाले टर्म से कैंसिल होगी, तो आपके पास के की टर्म बन जाएगी टू, ठीक है। लेफ्ट हैंड साइड में भी के की पावर टू आई थी, राइट में भी के की पावर टू आई। यही आपने प्रूव करवाना था कि left hand side right hand side के इक्वल है, ठीक है। इसी के साथ के मेथड के साथ आपकी एक्सरसाइज नंबर 3.6 डन है। इसका क्वेश्चन नंबर सेकंड और सेकंड पार्ट का भी सेकंड क्वेश्चन हमने किया है। क्वेश्चन नंबर थ्री और सिक्स आपका होमवर्क है, ये आपने खुद करना है। इसके नोट्स बनाते जाएँ, इसको करते जाएँ, ठीक है। आगे फर्दर हम कल लास्ट एक्सरसाइज है हमारे टॉपिक की, वो हम करेंगे, ठीक है स्टूडेंट्स। के मेथड हमारा डन हो गया। अल्लाह हाफिज़।